ओम शांति। 17 जून 2021 की साकार मुरली से Homework. आज सतगुरुवार है तो हमारा सतगुरु हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र देकर मुक्ति और जीवन मुक्ति का अनुभव कराने आए हैं। आज मुरली में गायन भी आया है, ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। तो आज बाबा ने मुक्ति और जीवन मुक्ति का अनुभव करने के लिए क्या ज्ञान दिया? तो बाबा ने कहा कि सारा सारा दिन अंतर्मुखी होकर के कर्म करो तो आप हर्षित मुख भी रहेंगे, आकर्षण मूर्त भी रहेंगे और विघ्न जीत भी बन जाएंगे। तो आज हम अंतर्मुखी रहने का अभ्यास करेंगे। तो मुक्ति किसे कहते हैं? मुक्ति अर्थात परम धाम में आत्मा की स्थिति जो है उसको मुक्ति कहते हैं। तो उसका अनुभव अगर संगम पर हम करेंगे तभी हम दूसरों को करा सकेंगे। तो उसके लिए आज हम प्रैक्टिस करेंगे स्वरूप, स्वधर्म, स्वदेश की स्मृति में रहने का। जब हम तीनों की स्मृति में रहेंगे तो हमारी दृष्टि से, हमारी स्थिति से दूसरों को भी मुक्ति का अनुभव हो सकता है। फिर है जीवन मुक्ति। जीवन मुक्ति अर्थात प्रारब्ध की स्टेज। यहाँ प्रारब्ध सुख सुविधाओं को नहीं कहेंगे, प्रारब्ध अर्थात संपूर्ण स्टेज। तो जीवन मुक्ति का अनुभव भी हमें यहीं ही करना है संगम पर। तो इसके लिए प्रैक्टिस करेंगे न्यारापन की। न्यारापन की स्थिति पर अटेंशन देंगे, साक्षीपन की स्थिति पर अटेंशन देंगे और विदेही स्थिति का अभ्यास बार-बार करेंगे तो हम जीवन मुक्ति का अनुभव इसी जीवन में कर सकते हैं। उसके लिए Aaj ki Murli में जो बाबा ने कहा ये अंतिम समय है, तो अभी तुम्हें पवित्र बनना है और बाप को याद करना है, तभी आत्मा तमो प्रधान से सतो प्रधान बन सकती है। तो बाबा भी हमें जीवन मुक्ति का अनुभव कराने के लिए पवित्र बनने की प्रेरणा दे रहे हैं। तो आज अपने संकल्प और समय को वेस्ट नहीं करेंगे, ये भी अपवित्रता है। तो इससे आज अटेंशन रखेंगे। तो बाबा अपनी प्लानिंग बनानी है। तो जीवन मुक्ति उसे भी कहते हैं जिसमें हम सारा दिन ये ध्यान रखें, हलचल में नहीं आना है, प्रभाव में नहीं आना है, आश्चर्य नहीं खाना है। तो जीवन मुक्ति के लिए इस बात पर अटेंशन देंगे कि कुछ भी हो जाए मुझे उसका प्रभाव ना पड़े, मीन्स बंधन मुक्त जीवन का अनुभव मुझे यहाँ ही करना है।
तो आज बाबा ने कहा है कि तुम बच्चे बाप को, पारलौकिक बाप को यथार्थ रीति जानते हो, इसलिए आप आस्तिक हो, प्रीत बुद्धि हो। तो प्रीत बुद्धि होकर के रहना भी जीवन मुक्ति का अनुभव करना है। देहधारी को याद नहीं करना है, एक बाप को याद करके आत्मा को सच्चा सोना बनाना है। जैसे आग में किसी चीज़ को डालते हैं तो वो मोल्ड हो जाती है, इसी तरह योग अग्नि से आत्मा भी प्योर बन जाएगी, तो जीवन मुक्ति का अनुभव संगम पर भी हम कर सकते हैं। तो इन सभी विधियों में से आप कौन से पॉइंट पर सारा दिन अनुभव करते हैं और चिंतन करते हैं, तो इस पर आप पूरी मुरली में से भी कोई पॉइंट ले सकते हैं जिस पर आज आपने अनुभव किया, तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि Aaj ki Murli से ये पॉइंट पर चिंतन करने से, अभ्यास करने से मुझे फ़ायदा हुआ। ओम शांति।